Hello everyone, namaste and welcome back to my channel with another new video. तो आज के इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी हम कैसे बना रहे हैं ये मसालेदार Chicken recipe और गाइस बहुत टेस्टी बनेगी और ये डिफरेंट वे में बनाने के लिए सिखाऊंगी आपको। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे मसाले ले रखे हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है जो पेस्ट है, इसमें है लहसुन, अदरक, लौंग, मरीच और सुकमैल का पेस्ट। और
यहाँ पे मैंने लिया है सरसों का तेल एक छोटा बाउल में, और मैंने थोड़ा सा ही तेल लिया है क्योंकि चिकन जो है वो थोड़ा ऑयली टाइप का है, इसमें से ऑयल भी छोड़ेगा। फिर मैंने यहाँ पे लिया है चिकन मसाला एंड यहाँ पे है मिक्स मसाला जो कि हमने घर में ही बनाई है। और फिर यहाँ पे मैंने धनिया पत्ता लिया है, इसको भी मैंने अच्छे से कट कर लिया है। एंड यहाँ पे मैंने लिया है एक टोमेटो, इसको भी मैंने अच्छे से कट कर लिया है। और यहाँ पे है हमारा ऑनियन, तो ऑनियन को मैंने बहुत ज़्यादा ले रखी है बट आधा ही मैं इसको डालूँगी चिकन में, आधा को मैं अलग से निकाल दूँगी। फिर यहाँ पे मैंने हल्दी ली है रिक्वायर्ड अमाउंट में, यहाँ पे है नमक रिक्वायर्ड अमाउंट में। फिर यहाँ पे मैंने मेथी ले रखी है, यहाँ पे है तेज़पत्ता एंड यहाँ पे है हरी मिर्च। तो हरी मिर्च मैं इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि हम लोग के घर में लाल मिर्च नहीं खाते हैं, पापा को कैंसर है, इसीलिए आप चाहो तो रेड चिल्ली भी डाल सकते हो। फिर यहाँ पे मैंने वन के जी चिकन लिया है और इसको मैंने अच्छे से धो लिया है साफ़ पानी में, तो हल्का सा मैंने इसमें गर्म पानी डाल के भी धोया था। फिर यहाँ पे हमारा सारा मसाला हो चुका है रेडी और अब हम बनाएंगे चिकन।
तो गाइस अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए गैस को ऑन कर लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे मैं ये छोटा सिंगल गैस ले रही हूँ। आप लोग बोले हो कहाँ पे चिकन बना रही हो, तो हम लोग के घर में जो है चिकन यानी कि नॉन वेज कहीं और बनती है, सेम चिकन किचन में नहीं बनती है, इसलिए मैं यहाँ पे आंगन में बना रही हूँ। तो हमारा कढ़ाई जो है वो हो चुका है गरम। इसमें मैंने ऐड किया है जो मैंने रिक्वायर्ड अमाउंट में सरसों का तेल लिया था वो, और हमारा तेल देख सकते हो कितनी जल्दी गर्म हो चुका है। पहले ही मैंने कढ़ाई को गर्म कर लिया अच्छे से ताकि हमारा जो चिकन है वो इसमें ना सटे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं ऑयल में डालूँगी मेथी और इसको थोड़ी देर चला लूँगी जब तक ये ब्लैक हो जाएगा, क्योंकि इससे स्मेल अच्छी आती है। फिर मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता ऐड किया और इसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हरी मिर्च। तो गाइस जैसे कि मैंने बताया, अगर आप हरी मिर्च नहीं डालोगे तो भी चलेगा, आप लाल मिर्च डाल सकते हो, बट हम लोग के घर में नहीं खाते हैं लाल मिर्च, इसलिए मैंने यहाँ पे हरी मिर्च डाला है। फिर अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो ऑनियन ले रखी है मैंने सारे। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऑनियन को जो है मैं निकाल लूँगी, अभी ऐड नहीं करूँगी, और इसको अच्छे से मैं भून लूँगी जब तक ये ब्राउन कलर ना हो जाए। अच्छे से ब्राउन हो जाने के बाद ही हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो अच्छे से मैंने यहाँ पे चला लिया। यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो ऑनियन है वो ब्राउन हो चुका है। तो इसको थोड़ा और डार्क ब्राउन करनी है, तभी हमारा चिकन जो है वो टेस्टी बनता है। और जब हम इसमें चिकन डालेंगे तब ये कलर भी अच्छे से देगा हमारा चिकन को।
तो फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जो ऑनियन है वो निकाल लिया था। जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि मैंने यहाँ पे ऑनियन ज़्यादा लिया, इसको थोड़ा सा निकाल लूँगी।
तो यहाँ पे मैंने ऑनियन को बहुत ही अच्छे से भून लिया है एंड यहाँ पे आप देख सकते हो डार्क ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं चिकन। तो गाइस चिकन को मैंने बहुत ही टाइम लगा के क्लीन किया है। यहाँ पे आप देख के ही पता लग सकता है आप लोगों को कितने अच्छे से मैंने क्लीन किया है। और इसको मैं प्याज में डाल के ही पहले भूनूँगी। इसमें मैंने हल्दी और नमक अभी नहीं ऐड किया है, तो इसको ऐसे ही मैं दो तीन मिनट भूनूँगी, ढक के इसको पका लूँगी ताकि जो ऑनियन का जो कलर है हमारे प्याज के ऊपर लग जाए। तो इसको पहले मैंने ढक दिया है कुछ टाइम के लिए और ढक के थोड़ी देर मैं इसको पका लूँगी। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो ऑनियन का कलर है वो हमारा चिकन में भी ऐड हो चुका है और इसमें अब हम ऐड करेंगे हल्दी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा चिकन का कलर भी चेंज हो चुका है। तो ऐसे करके चिकन बनाने से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड किया है हल्दी, जो मैंने रिक्वायर्ड अमाउंट में ले रखी है। फिर मैंने यहाँ पे नमक टेस्ट के हिसाब से ही ऐड किया है और इसको मैं अच्छे से चला लूँगी दो तीन मिनट तक, ताकि जो हम मैंने इसमें हल्दी और नमक डाल रखी है वो अच्छे से सारे चिकन में फैल जाए और अच्छे से ब्लेंड हो जाए इस तरीके से। तब इसको मैं अब ढक दूँगी अच्छे से एक थाली की मदद से, ताकि जो हमारा चिकन हो वो अच्छे से सीजे अंदर ही अंदर और इसका जो टेस्ट है वो बाहर ना जाए। तो गाइज़ ये बहुत ही लोगों ने सुना भी होगा कि ढक के पकाने से इसका टेस्ट अंदर ही रहता है, मैंने भी सुना है, तो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे आप देखो मैंने ढक ढक के पकाया और हमारा चिकन का जो कलर है फुली चेंज हो चुका है। मैंने इसमें अभी मसाला ऐड भी नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो कितना ज़्यादा टेस्टी अभी ही लग रहा है। जैसे कि मैंने इसमें मसाला ऐड कर दिया है, तो सिर्फ मैंने अभी इसको प्याज में भुना है और जब तक इसमें से फुल्ली ऑयल ना छोड़ दे चिकन तब तक मैं इसको ऐसे ही चलाऊंगी ढक के। तो फिर मैंने यहाँ पे ऐड किया है जो मैंने टोमेटो चॉप्ड किया था वो, तो मैंने यहाँ पे चॉप्ड किया टोमेटो डाला और इसको अच्छे से चला लूँगी जब तक कि टोमेटो हमारा फुल्ली मेल्ट ना हो जाए चिकन के अंदर, तब तक मैं इसको अच्छे से भूनूंगी। उसके बाद ही मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। तो चिकन डा में मैंने टोमेटो ऐड किया, उसके बाद मैं इसको ढक दूँगी अच्छे से। ढक के मैं इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी, जो हमारा टोमेटो है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए इस तरीके से। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टमाटर पूरा ही गायब हो चुका है हमारे चिकन में। और अब हम इसमें ऐड कर सकते हैं मसाला इजीली, क्योंकि हमारा चिकन का कलर फुल्ली ब्राउन हो चुका है और अच्छे से हमने चिकन को भून लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हो वन के जी चिकन में मैंने थोड़ा सा ही निकाला और इतना कम लग रहा है, यानी कि कितने अच्छे से हमें इसको भूननी पड़ती है। फिर मैंने यहाँ पे जो मसाले ले रखे थे वो सारे मसाले ऐड किए और हल्का सा बस मैं निकाल लूँगी, कुछ ज़्यादा ही था मसाला। और इसको अच्छे से मैं चला लूँगी दो तीन मिनट तक।
तो यहाँ पे मैंने दो तीन मिनट तक अच्छे से चलाया मसाले को। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी जो मैंने ले रखी है मिक्स मसाला, जो मैंने यानी कि मम्मी ने घर में ही बना रखी है, वो मसाला को मैंने इसमें ऐड किया। थोड़ा सा मैंने बस रख लिया किसी और चीज़ के लिए। तो यहाँ पे मैंने वो मसाले को अच्छे से दो मिनट के लिए फिर से चलाया। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पे डाला है चिकन मसाला। तो ये मैंने पूरा डाल रखा है क्योंकि मैंने चिकन मसाला को रिक्वायर्ड अमाउंट में ही लिया था। अब इसको मैं अच्छे से चला लूँगी और इसको मैं ढक के दो से तीन मिनट तक छोड़ दूँगी लो फ्लेम करके गैस का, ताकि ये अच्छे से भूँगे और जो हमारा मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। दो मिनट का बाद मैंने यहाँ पे निकाल के देखा तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से जो हमारा मसाला है वो भून चुका है और जो कलर है मसाला का वो भी चेंज हो चुका है। तो यहाँ पे देखो तो गैस को बहुत ही कम फ्लेम में रखनी है, तभी आप ऐसे दो मिनट के लिए छोड़ सकते हो, नहीं तो आपके चिकन जो खाने से ज़्यादा जल जाएगी, पकने से ज़्यादा जल जाएगी। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो सारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा चिकन जो है फ्राई में निकाल लिया था क्योंकि मुझे फ्राई बहुत ज़्यादा पसंद है। फिर मैंने यहाँ पे जो हरा धनिया लिया था वो ऐड किया और इसको अच्छे से मैं चला लूँगी दो से तीन मिनट तक ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए सारे चिकन में और जो धनिया का टेस्ट है वो पड़ा रहे। फिर तब हमारा मसाला भून चुका है, बट मैं इसमें हल्का सा पानी ऐड करूँगी और फिर थोड़ी देर के लिए इसको चला लूँगी ताकि जो मसाला है वो अच्छे से भून जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो चिकन है वो अच्छे से मसाले में मिक्स हो चुका है और अच्छे से भून चुका है। तो यहाँ पे आप चिकन का कलर भी देख सकते हो कितना टेस्टी लग रहा है अभी खा लूँ जैसा। तो ज़रूर अभी खाना नहीं है, इसमें हमने पानी ऐड किया है और इसको दो से तीन मिनट तक चला लूँगी, उसके बाद हम इसको ढक लेंगे। तो यहाँ पे आप देखो मैंने इसमें पानी कम ही डाला है क्योंकि मैं यहाँ पे Gravy chicken बना रही हूँ और चिकन में ज़्यादा पानी टेस्ट भी नहीं लगता है, हल्का पानी में ही चिकन टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कम मसाले में भी कितने ज़्यादा मसालेदार लग रहा है। फिर मैं इसको ढक दूँगी दो से तीन मिनट तक ताकि ये अंदर ही अंदर अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे मैं दो से तीन मिनट के बाद ढक्कन को उघाड़ के देख रही हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो चिकन है वो अच्छे से पक चुका है। एंड यहाँ पे देखो गाइस कितना टेस्टी लग रहा है। और अब मैं गैस का फ्लेम को जो है वो कर दूँगी थोड़ा सा कम। एंड यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा मसाला ही मसाला लग रहा है और अच्छे से हमारा जो चिकन है वो पक चुका है। फिर मैंने यहाँ पे गैस को कर दिया है बंद और हम अब इसको एक बाउल में निकाल लेंगे।
तो गाइज़ यहाँ पे हमारा मसालेदार Gravy chicken रेडी हो चुका है और देखने में ही इतना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है कि मुझसे रहा नहीं जा रहा है। मैं सोच रही हूँ अभी खा लूँ। तो गाइज़ आप लोग भी इसी तरीके से चिकन बनाएं और घर में ज़रूर खिलाएं और सब लोग बोलेंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाएं। मैंने ऐसे चिकन बहुत टाइम बनाई है, सो मैं इस बार आप लोगों के साथ भी शेयर की हूँ। तो गाइज़ ये वीडियो को बहुत सारा प्यार करना और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ भी शेयर करना और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye.